साथियों जोहार आज मुझे एडी गिराफतार करने आई हैं दिन बर हमसे पुछताज करने के बाद समय बिताने के बाद सुनियों धंक से मुझे गिराफतार करने का उन लोगों ने फैसला सुनाया और किस विषय पर ऐसे विषय पर जो चीजें मुझसे जुड़ी ही नहीं है मुझ पर साड़े आठ एकड़े जमीन का मालिक होने का इनका दावा है और भुःरी जमीन क्या जो जमीन कभी बिख्ती ही नहीं और कहीं सबूत नहीं मिला दिल्ली में भी इन लोगों ने छावे मार कर हमारी जो चवी खराब करने की कोशिस की और आज अंतोगत्वा ये सुने तरीके से दिन भर ये योजनाबत तरीके से आए समय काटे और उनको पता है कि साम के बाद कोट के चरी बंद हो जाता है और उन नेने में सुनाया मैं कोट के नेने पर बिल्कुल सरमानने के साथ उसका सम्मान करता हूं अभी मैं कोट में जा रहा हूं लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मुझे इतना वक्त मिलेगा क्योंकि आपको पता है की विवस्थाएं देश के अंदर किस तरीके से चबती हैं आज एक लोगप्रिय सरकार एक आदिवासी अपने ताकत के बल पर जीत कर सरकार बना कर राज की जनता का सेवा कर रहा था आज लगता है यह वक्त अब मेरे लिए खतम हो रहा है अब एक नहीं लड़ाई हमें लड़नी पड़ेंगी ऐसे सामनती विचारों के साथ और ऐसे तंत्रों के साथ जो निर्दोस लोगों को गरी निरी आदिवासी दलीद पिचड़ों के उपर जो अत्यचार करते हैं उनको मजबूत भी करेंगे और उनके लिए संगर्स भी करेंगे आज मुझे संभाता ये लोग अपने कब्जे में ले लेंगे मुझे उसका चिंता नहीं है सीवो सोरें का मैं बेटा हूँ संगर्स हमारे खून में है और संगर्स करेंगे लड़ेंगे जीतेंगे और जिस मनसुबे के साथ आज मुझे अरेस्ट करने का इन लोग ने ने लिया है और आपको हम बता दें बड़ा अश्यर की बात है अभी मैंने जमीन को लेकर उन्होंने मुझे पर आरोप लगाए और मुझे अरेस्ट कर रहे हैं जहां पर दूर दूर तक मेरा कोई भी नाम कहीं से नहीं बलकि जो लोग जाली कागच बना कर और जिनके फरजी सिकायत के अधार पर मुझे आज गिरफ्तार करने का एक सर्यंत्र रजकर ये काम्याब हो रहे हैं और मुझे पुरा विश्वास है आज ने कर सत्य की विजय होगी साथियो समय में बहुत कम है बहुत कम समय में यह मैं वीडियो बना रहा हूं एक जो अभी हाल में राजनितिक सर्यंत का सिकार विहार हुआ है अब ये दूसरे राजनितिक सर्यंत का सिकार जार्खन को बनाना चाहते हैं लेकिन आप अस्वस्त्र हैं हेमन स्वरेन जार्खन कि हर एक वेक्ति के दिल में है हर एक नौजवानों के दिल में हर एक बुजुरुगों के दिल में हर एक बच्चों के दिल में रहेगा और जिस तरीके से बुड़े बुजुरु के सेवा करते हुए नौजवानों को रोज़ार देते हुए अपने महिला सस्थिकरण को लेकर ह किया वो एक लंबा इतिहास लिखेगा एक लंबा लकीर के रुक में मैं इसे आज संभावता ये इस लकीर को और ना खिचने दे मुझे लेकिन आप अस्वस्त रहें सत्की कभी हार नहीं होती ये मुझे जरूर थोड़ा बिचली तभी करने का प्रयास कर रहें लेकिन ये बह आगे से इस तरीकी के कदम उठाने से भी हजारों बार इनको सोचना पड़े धन्यवाद साथियों जोहार और कल सुबह अगबार के माद्यम से टीवी चैनलों के माद्यम से संभावता आप सब लोग को इस बात की खवर होगी कि आज हे मंसुर इन गिरफतार हो गया और हमा मैं जानता हूं जारकन की जनता काफी समय दंसील है और कर्मठ है और हम अपनी इमानदारी के साथ अपनी लडाई को जारी रखे गए और मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी इस लडाई में आपका भी पूरा सहयो मुझे पराप्त होगा धन्यवाद जोहार